हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel KR Exam में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग झारखंड का प्राचीन इतिहास को समझेंगे। सबसे पहले जानेंगे झारखंड का जो नामकरण हुआ था कब हुआ था, झारखंड का मतलब क्या होता है, इसका उल्लेख हमें प्राचीन इतिहास में कहाँ कहाँ मिलता है, सारी चीज़ इस वीडियो में हम लोग सम, हम लोग जो है समझेंगे। इससे पहले दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें, ताकि आने वाली सारी अपडेट, सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, जिससे आपको जो है उत्पाद सिपाही भर्ती और जैसे से सीजीएल की तैयारी करने में सुविधा होगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। झारखंड जो है दो शब्दों से मिलकर बना है दोस्तों, झार और खंड। इसका मतलब आप लोग समझ लीजिए। झार का मतलब होता है वन, जैसे झाड़ आप लोग समझ सकते हैं कि बहुत ज़्यादा झाड़ यानी बहुत ज़्यादा वन, तो वही हो गया आपका झार। और खंड का मतलब होता है ज़मीन यानी भूभाग। तो इसी से मिलकर बना है वन वाले भूभाग, वन वाला क्षेत्र जो है वो उसको हम लोग झारखंड कहते हैं। तो झारखंड को हम लोग ऐसे दो भागों में बांट सकते हैं, यानी वन और भूभाग दोनों मिलाकर जो है झारखंड बना है। इसका शाब्दिक जो अर्थ है वह है वन प्रदेश, यानी वन वाले प्रदेश। बहुत ज़्यादा वन है उस प्रदेश को हम लोग वन प्रदेश कहेंगे और इसी को जो है झारखंड कहा जाता है। दोस्तों, झारखंड क्षेत्र का सबसे पहला उल्लेख जो है किसी साहित्य में किया गया है, वो साहित्य है ऐतरेय ब्राह्मण। समझिए, बहुत सारे साहित्य लिखे गए हैं, लेकिन सबसे पहले झारखंड का आ, किसी साहित्य में उल्लेख जो है वो कौन से साहित्य में उल्लेख किया गया है, तो ऐतरेय ब्राह्मण नाम के साहित्य में जो है झारखंड क्षेत्र का सबसे पहले उल्लेख किया गया है। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक आपने समझ गए होंगे। लेकिन एक चीज़ आपको याद रखना है कि ऐतरेय ब्राह्मण जो साहित्य है इसमें झारखंड को झारखंड नाम से नहीं बुलाया गया है, इसमें पुंड या फिर पुंड्र कहा गया है। यहाँ तक आपको समझ में आया होगा कि झारखंड क्षेत्र का सबसे पहले उल्लेख किसी साहित्य में जो किया गया है उस साहित्य का नाम है ऐतरेय ब्राह्मण। ऐतरेय ब्राह्मण में जो झारखंड राज्य है इसको झारखंड राज्य ना कह के उसमें लिखा पुंड्र या पुंड नाम से जो है परिभाषित किया गया है झारखंड राज्य को। ठीक है, वायु पुराण में यानी वायु पुराण में जो है इस क्षेत्र को जो है मुरंड कहा गया है, ये भी आपको याद रखना है। विष्णु पुराण में मुंड कहा गया है और भागवत पुराण में किक्कट प्रदेश कहा गया है। ठीक है दोस्तों, ये तीनों चीज़ आपको याद रखना है, एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये चार चीज़ ये आपको याद रखना है कि जो सबसे पहले साहित्य में उल्लेख है वो ऐतरेय ब्राह्मण साहित्य में जो है झारखंड का उल्लेख है, जिसमें झारखंड को पुंड या फिर पुंड्र कहा गया है। वायु पुराण में इसको मुरंड कहा गया है, विष्णु पुराण में मुंड कहा गया है और भागवत पुराण में इसको किक्कट प्रदेश कहा गया है। ठीक है दोस्तों, महा याद रखना आपको ये भी कि महाभारत के दिग्विजय पर्व में इस राज्य को जो है पुंडरीक देश कहा गया है। यानी महाभारत के जो दिग्विजय पर्व है उसमें इस राज्य को पुंडरीक देश के नाम से जो है जाना गया है। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको।
प्रथम बार झारखंड शब्द का प्रयोग तेरहवीं शताब्दी में एक ताम्रपत्र में किया गया था। मैंने आपको बोला कि झारखंड का जो नामकरण है वो <clears throat> वो तो आपको समझ में आ गया होगा कि झार और खंड ये दोनों मिलकर झारखंड बने हैं, लेकिन प्रथम बार झारखंड का जो शब्द का प्रयोग किया गया था झारखंड, यानी सबसे पहले अ, मतलब जब कहा गया था झारखंड शब्द का, यानी इस नाम से झारखंड को बुलाया गया था, वो कब था? तेरहवीं शताब्दी में। ये याद रखना आपको, तेरहवीं शताब्दी में सबसे पहले जो है झारखंड शब्द का प्रयोग किया गया था एक ताम्रपत्र में, ठीक है। मालिक मोहम्मद जायसी द्वारा जो ग्रंथ लिखा गया है पद्मावत, और जो है कबीरदास के दो-, दोहों में भी झारखंड शब्द का प्रयोग किया गया है। ये भी आपको याद रखना है कि झारखंड शब्द का प्रयोग, अ, मालिक मोहम्मद जायसी के जो ग्रंथ है पद्मावत तथा कबीरदास के जितने भी दोहे हैं उनमें से कई दोहों में जो है झारखंड शब्द का प्रयोग किया गया है। मैं एक बार दोबारा से रिपीट कर दे रहा हूँ आपको ताकि सुविधा हो। झारखंड का ना, झारखंड जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, झार और खंड। झार का मतलब होता है वन और खंड का मतलब होता है भूभाग, यानी दोनों मिलकर जो है झारखंड बना है। इसका शाब्दिक अर्थ कह सकते हैं वन वाला जो प्रदेश है, वन प्रदेश, ठीक है। झारखंड क्षेत्र का सबसे पहले साहित्य में उल्लेख है ऐतरेय ब्राह्मण में। ऐतरेय ब्राह्मण में इस, अ, झारखंड को जो है पुंड या फिर पुंड्र कहा गया है। वायु पुराण में इस क्षेत्र को मुरंड कहा गया है। विष्णु पुराण में मुंड कहा गया है। भागवत पुराण में किक्कट प्रदेश तथा महाभारत के जो दिग्विजय पर्व है उसमें जो है पुंडरीक देश से इसको मतलब इस नाम से जो है जाना गया है झारखंड। प्रथम बार झारखंड शब्द का प्रयोग तेरहवीं शताब्दी में किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। एक ताम्र, अ, ताम्रपत्र में किया गया था तेरहवीं शताब्दी में। मालिक मोहम्मद जायसी के, अ, जो ग्रंथ हैं पद्मावत, इसमें भी जो है झारखंड, अ, शब्द का, अ, उल्लेख है और कबीरदास के दोहों में भी झारखंड शब्द का प्रयोग किया गया है। आशा करता हूँ दोस्तों ये सारे चीज़ आपको याद हो गए होंगे, और अगर याद नहीं हुआ है तो आपको इसको दो बार तीन बार पढ़ लीजिए, लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, याद हो जाएगा। इसी तरह मैं और वीडियो झारखंड की ओर से लाते रहूँगा जिसमें आपका Jharkhand GK का जो पोर्शन है वो आपका बहुत ही जल्द क्लियर हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। अगर ये वीडियो आपको बढ़िया लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने जितने भी दोस्त हैं उनको वीडियो शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।